कि आज हम बात करने वाले हैं इंडस्ट्रिय डिस्प्यूट एक्ट 1947 के संदर कि में यानिकि और दोगिक विवाद दिनिया उनने सु सेंटानिस के संदर कि यह काफी मैंतुपून एक्ट है जिसमें से हमेश्या परिक्षाओं में व्यकिन परिक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं इसलिए आज मैं इसके उपर आपके समझ चोटा सा डिस्कुसन करना चाहूंगा और उसमें से मैंने आप लोगों के लिए कुछ एक चीज़ें समराइज की है जिसको मैं आपके साथ डिसकस करूंगा इसको एक सामाजी की विदायान कहा है और उसके लिए दीमा को चीट यह स्टेट के करमचारियों का जो केस है पेमस केस उसको उन्होंने उद्रित किया है और इस उसमें उन्रेबल कोर्ट ने बताया कि यह जो एक्ट है इसके उन्होंने बताया क्श्य बहाए इसका प्रमुक उदेश रहे वो है करमचारियों और नियोजकों के जो संवन्द हैं वो मधुर। बढ़ने रहें इस च़एं प्रियास करना। अवैद जो हट्टाल और ताला बंदी हैं उनके उपर रोग लगाना ना कि सामूंग शोदेकारी यानि कि कलेक्टिव बार्वेनिंग के जैसी जो नवाचार आप जिनको कह सकते हैं उनको प्रोग साहिद करना रिट्रेज्समेंट और लेओ यानि कि जब रिषुट्टी और छट्नी जो अवैद रूप से होती हैं उनके रोग लगाना और इससे जो प्रभावित करमचारी हैं उनको उप्चार उपलब्द करवाना इत्यादी इत्यादी इंडस्टियल डिस्प्यूट्स का अन्विक्ष इसका जो परिवाशा ठंड है वो काफी महत्वपून है जिसकर मैंने फैक्ट्री जैक्ट के संदर मैं आपसे डिसकस करते समय वहां पे जो शुरुवात होती है वह मैनुफेक्ट्रिंग प्रोसेस यानि क्या भी निर्माट प्रिकरिया से हमने चाहलों किया था तो इस में एक कीे जो बैसिक जो परिवाशा हैं सैंड स्यक्शन に笑 कि आप इंडस्ट्री के संदर में यह को ₹ कि दो तो तो इस संदर्व में आप कभी भी कंफ्यूज ना हैं कि इंडस्ट्री और फैक्ट्री ये दोनों फिलकुल अलग-अलग जीजी होती है इंडस्ट्री के विशे के अंदर हम डिसकस करेंगे तो जो सेक्शन 2 जे है वो कहता है कि उद्योग के उन्होंने एक तरह से वो जो डिफाइंड किया है उसके दो भाग करती और उसमें ये कहा कि उद्योग से कोई व्यापार, कारोबार, उपक्रम, अभिमिर्मान या नियोजकों की आजीव का अभिप्रेरित है यानि कि नियोजक के द्रस्टी कोण से उन्होंने कहा कि इसमें कोई व्यापार, कारोबार, अभिमिर्मान या नियोजक की आजीव का अभिप्रेरित है पहली चीज, दूसरी और इसमें करमचारी की, करमकार की, वर्कमेन की कोई आजीवी का, कोई उपजीवी का, कोई उपव्यवसाय, सेवा, नियोजन या अस्थिल्फ भी शामित होता है, यानि कि जो पार्ट फस्थ है इस डेफिनेशन का, वो बात कर रहा है नियोजक की द्रस्टी कोई से, पार्ट जो सेकिंड है, वो बात कर रहा है करमचारी वर्कमेन की द्रस्टी कोई से, इसके संदर्व के अंदर खूब सारी केसी जाए, खूब सारी केसी जाए कोट के संदर्व के समय समय के उपड़, और प्रॉप्सर रैंडी सर्मय साहब ने उनको विभिन जो न्याया धीर्शों का जो समय रहा है, उसके हिसाब से उन्होंने उसको डिस्केस किया, कि उन्होंने बताया कि वह जस्टिस गजेंद रगड़कर के समय में किस तरह से इसको डिफाइन किया गया, जस्टिस इदायत उला ने किस तरह से डिफाइन किया, जस्टिस भगवती ने किस तरह से डिफाइन किया, जस्टिस कृष्णा येर ने किस तरह से डिफाइन किया, तो इसको हम summarize करते हुए बात करेंगे, तो इसमें एक बात आई, काफी जो famous जो case आया, वो था अस्पताल मजदूर सभा का, यानि कि state of Bombay versus hospital मजदूर सभा, AIR 1960 का ये case है, सुप्रिम कोर्ट का, और जस्टिस गजेंदर गड़कर ने ये judgment deliver किया था, इस case के जो fact थे वो ये थे, कि JJ hospital Bombay, काफी famous एक हस्पताल, वहां की दो nursing जो staff थे, उनको छटनी करती गए, retracement करती आ गया, एक थी वचला नारायन और एक थे रूथस इसाप, ये दो लोग थे, दो करमचारी थे, मामला कोर्ट में गया, और जो दोनों पक्सकारों की तरफ से जो अपने argument किये गए, तो एक उपक्सकार कहना चाहते थे, कि ये industry dispute है, चूंकि hospital इंडस्ट्री में आता है, उद्वोग में आता है, और दूसरे जो उपक्सकार कहना था, वो ये था, कि hospital है वो उद्वोग यानि की industry की सेनी में नहीं आता, इसकी ये industry dispute नहीं है, फाइनली बुम्बे हाई कोर्ट ने माना था कि जो होस्पिटल है वो उद्दोग है इंडस्ट्री की स्रेणी के अंदर आता है इसकी अपील की कि सुप्रेम कोर्ट में जस्टिस गजेंदर गड़कर ने काफी विस्तार से इसमें अपना डिसीजन दिया और कुल विलाकर बात आई कि किसी भी क्रिया कलाप के संदर में ये देखा जाएगा कि क्या वह ब्याबार की भाति संचालित किया जा रहा है या नहीं या कि किये जाने वाले कारिये के गुण और धर्मों भी परिक्षा की जाएगी इसी के लिए उन्होंने ये जो मापदंड था वो ये रखा कि जो काम जो सरकार कर रही है क्या उसी काम को कोई निजी व्यक्ति भी कर सकता है क्या यदि हां तो वो इंडस्ट्री की डेफिनेशन में क्यों नहीं आ सकता तो चिकितसाल है चलाने का जो काम है वो केवल राज के वरोशे नहीं है निजी व्यक्ति भी संसा लिख कर सकता है और यह कोई शॉइरेन फांक्शन पॉर्टने नहीं माना और शॉइशन नहीं माना इसलिए इसको इंडस्टी की डेफिनेशन में उन्होंने डाल दिया कि हाँ जो होस्पिटल है वो भी उद्दोगी की स्रीनिंग में आता है इसके बाद एक केस आया खाफी फेमस केस और जिसका जश्मेंट दिया जस्टिश हिदायत अलाह ने और वो केस था मद्राज जिमखाना कलब का मद्राज जिमखाना कलब का जो केस था उसमें ये पुछा क्वेशन ये था कि जो मद्राज जिमखाना कलब है उसके कुछे करमचारी बिचितने करती गई थी और वहीं सेम शिविशविशन कि क्या क्लब है वो इंडस्टिश की डेfinition में आता है या नहीं क्योंकि यह जो एक कि परिवाशा का जो दूसरा खंड है जो कार्मचारियों की दुष्टीकॉन से दिया गया है, केवल मात्र वो उद्योग को परिवासित नहीं करता, बनकि आप दोनु जो खंड हैं, दोनु उपारण हैं, उनको कलक्तिव रूप से, उनको कलव करके ही आप डिफाइन कर सकते हैं, कि क्या कोई वेदिविती उद्योग के परिवासा में आती है या नहीं आती और जस्टिस इदायतुला ने कहा कि जो फर्स्ट जो क्लोज है, जो पर्थम जो खंड है, वो ही उद्योग की सही परिवासा देता है ये सारा का सारा एपिशोड चलता रहा है, कभी किसी रेक्टिविटी को दोग माना गया, कभी किसी को नहीं माना गया और जस्टिस इदायतुला ने माना, जस्टिस का जेंदरकट करने मान लिया और ये सब इसका जो पटाट शेप हुआ, वो हुआ, सबसे जो फेमस केस था और इसका जज्जमेंट दिया जस्टिस क्रिशना एयर ने बैंगलोर वाटर एंड सिवरेज बोर्ड वर्सेज ए राजरपा बैंगलोर वाटर एंड सिवरेज बोर्ड वर्सेज ए राजरपा फेमस केस रहा इंडस्ट्री को डिफाइन करने के लिए और 1978 का सुप्रिम कोर्ट का ये डिसीजन रहा जिसमें विस्तार से सारे के सारे उसको देखा गया और जस्टिस कृष्णा एर ने कुछ एक सिद्धान प्रतिपादित किये और जो बात निकल के आई वो ये थी कि जहां पे कोई सूव्य वस्थित क्रिया कला करमचारी और नियोजक्त के सक्रिये सायूग से, किसी वस्थू के उत पादन या मित्रन या मानवी इच्छाओं और आवशक्ताओं के अविपोरती के लिए किसी सेवा के संदर में संठित किया जाता है यानिकि या तो किसी वस्तु का उत्पादन या वित्रन होता हो या मानू या उशकता हो रिच्छाओं के अभी पूर्ती के लिए किसी सेवा के संदत में हो शक्रिय सयोग हो करमचारी का नियोजक्का और क्रिया कलाप हो वो सुव्य वस्थित हो कि पहला से तान जश्टिस कृष्णा यर ने तिया दूसरा उन्होंने ये कहा कि वहिए लाप्राप्ती की वावना है या नहीं है यह तख्ष्य करते हैं कोई यह कहके कि हम तो चेरिटी करते हैं इसलिए हमारे कंसन एक्टिविटी को अपि इड्रस्ट्री की रिफिनेशन में नहीं टाल सकते यह नहीं माना जाएगा यानि कि लाप्राप्ते की जो पामना है वो मैंतुकून नहीं है निजी रूप से भी क्या जा सकता है सार्जुनिक रूप से भी क्या जा सकता है मिश्रित रूप से भी किसी एक्टिविटी को किया जा सकता है में तुकून जो काम है वो यह है कि क्रिया कलाब के गुण और धर्मों का परिक्षन किया जाए जो सास की जो कारिये हैं सास की जो कारिये शोवरें जो फंक्शन है उसको आप इंडस्ट्री की परिवाशा में सामें नहीं कर सकते और इवन उन्होंने तो जो देविये और जो डिवाइन जो एक्टिविटीज हैं उसके संदर्ब में का कि भाई यह उससे रिलेटिड नहीं यह बहुतिक एक्टिविटीज को कहीं ना कहीं टच करना चाहिए जो परिवाशा का जो अशर हुआ इरिडिफाइन कर दिया लेकिन उसको लागू आज तक नहीं किया संदर्ब यासी से लेके 2020 तो वर्तमान परिपेक्स में बैंगलोर वाटर शिवरेजबोर्ड वरसेज ए राजप्पा का जो डिसीजन है वही प्रमुख रूप से जो एक मार्दर्शन पस्तूत करता है तो इसी के परिपेक्स के अंदर हम कुछ एक चीजें देखेंगे तो प्वेशन अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरह के उत्पन हुए और यह हुए कि क्या नगर निगम क्या दोग है क्या काफी केसिज आये नगर निगमों के संदर में म्यूंस्पल कोर्पोरेशन के संदर में और जो फेमस जो केसिज आये वो आये कि बड़ोदाब्रो म्यूंसपल कोर्पोरेशन तो मुखर्जी वर्षेंऻ किया नगर जो इन्ड Sahund झोर लेकिन जो नागपुर म्यूंस्पल कोर्पोरेशन वर्सेज करमचारियों का करमकारगन का वर्कमेन का उसमें यह कहा गया कि जो नगर निगम के जो समस्त कारिये हैं वो दोकी बरिवाशा में नहीं आते वो आपको उनका विभाजन करना पड़ेगा संप्रभु का संप्रभु कारी और निएक का साथ सफाई सहर की देखनी दोका यह दोनों चीजे अलग अलग पट्टे जारी करना एक काम को लोनियों के अंदर सिवरेज लाइने डलवाना दूसरा का क्या इन दोनों कामों को आप एक स्तर के उपर माप सकते हैं नहीं माप सकते हैं तो उन्होंने कहा कि जो सम् वो तो उद्व की परिवासा में आएंगे नहीं लेकिन जो गैर सम्प्रोपोकाद ही हैं वो उद्व की परिवासा में सामिल हो जाएंगे कि क्या वोस्पिटल को क्या वुद्यों की परिवासा में सामिल मानेंगे क्या तो जैसा मैंने बताया था कि स्टेट ऑफ बंबे बंबई राज वर्सेज होस्पिटल मजबूर सब्वा जस्टिस गजेंदर कड़कर AIR 9060 इसमें तो वोस्पिटल को मान लिया था कि इंडस्टि है लेकिन सफदर जंग होस्पिटल वर्सेज कुलदीप शिंग इसकेस के अंदर यह कुशन आया था कि जो लोग कल्यान के लिए जो चिकित साले काम करते हैं जो चैरिटी के लिए विशुद रूप से काम करते हैं उनको नहीं माना जाएं सुप्र नहीं करें यानि कि उसको एक तरह से पलटती है राजपा केस के बाद बेंट और वाटर शिवरेज बोर्ड केस के बाद यह परिस्थिती फिर से बदलिए और मोजूदा जो द्रस्टिकोन है वो केरल आयरवेदिक समाज होस्पिटल सोरनपूर वर्सेज करमचारियों का करम वर्कमेन का केस है और जो बात निकल के आई वो यह आई कि जो होस्पिटल है उनको आप इंडस्टी की परिवासा में सामील खर सकते हैं क्रिस्टिन मेडिकल कोलेज वेलोर इस केस के अंदर भी मानना गए कि हां यह इंडस्टी है और इनका आधार बढ़ना वही जस्टिस क्रिशना येर का द्रस्टी को इसके बाद फिर एक क्वेशन अराइज हुआ कि क्या यूनस्टी कि क्या विश्वी ड्याले क्या ब्रह्म समाज एजूकेशन सोसाइटी और बड़ा एक संठन है वेस्ट बंगाल में, ब्रह्म समाज एजूकेशन सोसाइटी वरसेड पस्वी बंगाल महविदया अलई करमचारी सैंगि इस केस के अंदर उन्होंने का है कि इस उक्रम जो मनुष्य के बोधिक विकास पे न बड़ा संस्थान है आप उसको इंडस्टी की परिवासा में सामें नहीं कर सकते और यही बात दिल्ली यूनस्टी दिल्ली विश्विद्यालेबर सेज रामनाथ इसमें जो यूनस्टी के जो विकल थे उनके जो ड्राइवर थे उनको अटाया दिया गया था क्योंकि उनका यूनस्टी का मानना था कि यह कोई गयर जरूरी एक्टिविटी है और इससे यूनस्टी की फाइनिशियल जो परिवासा में सामेर नहीं कर सकते तो यानि कि डम समाज एजुकेशन सोसाइटी केस और दिल्ली विश्विदालवर सेज रामनाथ इसमें कहा कि नहीं यूनस्टी है वो इन्डस्टी वो दोग की परिवासा में सामेर नहीं हो सकती लेकिन जस्टिस कृष्णाईयर का जो जज्जमेंट था उसने इस द्रस्टी कौन को फिर से बदल दिया और जस्टिस कृष्णाईयर ने कहा कि यदि जिए जो यूनस्टी है वो भी इंडस्टी की परिवासा में सामिल हो सकती है उनकी अक्टिविटी भी उद्दोग जस्टिस कृष्णाईयर उनको मानते हैं जस्टिस कृष्णाईयर ने तो यहां तक कहा कि शिक्षा मात्र एक उद्दोग नहीं अब इतु सभी जो जोगों की जननी है और फिरे के साया जीवाजीव विश्विद्य लहग वालियर में तो जीवाजीव यूनस्टी वर्षेज शुरेश चंडर इस केस के अंदर भी जो यूनस्टी की जो बढ़ाई और जो प्लंबर और यह थे इनको करमचारी मानते हैं इंडस्टी माना वि इस तरह की परिवाजाने आती रही और जो ट्रेंड जो निकल के आया वो निकल के आया कुछ एक और केसी के माते में से जैसे कि करना ने प्रोपर्टीज का केस था उसमें कंपनी थी जो की बहांगों को बनाती थी उनको किरायर पे देती थी लिफ्ट वगरा को मेंटेन करत तो इस तरह की सरविशी ुसको भी इंड़स्ट्री मना गया फिर एकेस आया नैसनल हईवय ओस को और जिसमें राजमार का जो एक लोऌत सुपटांट उसको गया के करमचारीों और पर जूछ इससे तरह वरक्मेन आप नथट वेकेसे उसमें जो कुझारी था उसको तंखार नेमित रूप से मिलती थी और सभी खर्चे वर्चे और यह सब वटाने के बाद बहुत बड़े तादार के ओपर चलावा और एक बहुत ही तंबा चोड़ा एक प्रस्ट इसको चलाता था उसको जोग माना गया ग्राम पंचायत वर्शेज पीठा सीन अधिकारी नागपुर इसमें जो ग्राम पंचायत की जो शास कि काम थे उनको इंडस्टी में सामिल नहीं किया गया इसके बाद सुन्दर नारायन वर्सेज भारत शासन सची उस्रम मंत्रालय का जो केस था उसमें जो प्रती रक्षा जो संस्थान है उनकी कुछ एक एक्टिविटी को इंडस्टी के अंदर सामिल किया गया तो वस्तूस थीटी जो निकल किया आई वो यह आई कि यह डिपेंड करेगा कि जो कारिये जो संपादित किया जा रहा है उसकी प्रक्रति कैसी है यानि कि जो जिस्टिस कृष्णा ये कहते हैं कि जो प्रिया कलाफों के गुण धर्मों का करेक्शन किया जाए बात वहीं कि यहीं आके निकलती है कुछ एक यदि हम बात करें राजस्थान के यह था कि जो ग्राम पंचायतें जो वाटर सप्लाई की आप पूर्ती करती हैं जो हैंड पंप जो लगते हैं उनको शुदारने वाले मिस्तरी जो थे उन से रिडेटिड एकेज था तो उसमें अखिल राजस्थान हैंड पंप मिस्तरी संग्ठन वर्से स्टेट ओफ राजस् सामित किया गया तो वस्तु स्थीती साथियों निकल की यही आई कि जो जज्जमेंट जस्टिस कृष्णा येर ने दिया बैंगलोर वाटर सप्लाई एंड सिवरेज गोर्ड वर्सेज ए राजपा उसके परिपेक्स के अंदर ही कि लाप्राप्ते की बहावना मैतुई है औ और आप क्रिया कलापों के गुंधर्मों का परिक्षेंड करेंगे करमचारी नियोजग का शक्रिय से योग होना चाहिए और किसके लिए या तो किसी वस्तु के उत्पादरिया वित्रण के संदर्व में या या फिर मालविया अशक्ता और इच्छाओं के अभी पूर्ती यह तो किसी सेवा के संदर्व में अब करिया कलाप है वो कैसा होना चाहिए शुववश्थित होना चाहिए तो इस तरीके की जो बातें जो निकल के आई उसी से और जब तक की 1982 के संसोधन की जो करिबासा है वो लागू नहीं होती तब तक की जो मार्दर्शन जो करेगा व से भार मैं उमीद करता हूं कि एक अफ़््ठक आपको सिखें में अगले इसमें हम सब्सक्राइब करेंगे कि बढ़र में को सिदय क्या है हड़ता यानि कि स्ट्राइक क्या है लोक आउट क्या है लोक डाउन अलग चीज होती है लोक आउट अलग चीज होती है आप लोक डाउन क्या नुपाल ना करें लोक आउट के संदर में बात करेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे चटनी और ले ओफ या है रिट्रेश्मेंट और ले ओफ यानिकि जवरी छुट्टी और चटनी के संदर में इस तरह की जो जितनी भी जो डेफिनेशन जो ट्लाज है उसको मैं अगले उसके आपके समझ डि हुआंज रियुन स्फित रूझ बजया हुआंज!